नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से कवर आपको दिल से बहुत सागत करता हूँ, तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ Importance Company का अपडेट लिग क्या है हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास तक देखेगा कि किस वीडियो के अंदस्तर कंपानी के डिसकेशन नहीं, कंपानी के टेकिनिकली चाट परेटन के बारे में बताऊंगा, और कहा का पर मेरा टेड है, और किस point of view से मैंने टेड लिया, किस situation के बिसिस में मैंने टेड लिया, वो भी मैं आपके साथ सेयर करूँगा, क्योंकि आपको मैं सारे की सीखाने वाला हूँ, और वो भी free of cost, बहुत सारे दोस्त मुझे comments भी किया है, Sir, क्या आप course कराते हैं, तो मैं माफी चाता हूँ, मैं course कभी नहीं करा, अभी तक मैंने किसी को course नहीं कराया, अगर आपको सीखना है, तो आपको free में सब कुछ मिलता है, तो एही सीखिए, इसको सीखकर आप खुदी एक बार back testing करिये, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, कि किस तरीके से काम करना है, लेखिए मेरा मकसद ऐही है, कि मैं जिस तरीके से पैसा कमा रहा हूँ, आप भी उसी तरीके से सारे चीज़े को सीखकर वैसा कमाईए, कि कि किसी के tips लेकर, किसी के बात सुनकर काम मत करियेगा, वहाँ पर आपको profit कितना होगा, बहुत तो पता नहीं, मगर मैं तो जब starting में आया था, तब मुझे कभी एक ग्रूपिया भी profit नहीं हुआ, सुकून भी मिलेगा, कि हाँ, मैंने खुद research किया, और trade किया, मुझे profit हुआ, तो please, मैं request करूँगा, सारे चीज़े को सीखकर काम करिये, तो आज का जो first company है, उसका नाम है, समर्थना मदार्शन इंटनेशन लिमिटेड, कि इस company को पर मेरा जहाँ पर trade है, उस trade के बाद बहुत सांधा तरीके से momentum journey स्टार्ट हो चुके है, और मेरे ही सबसे best तरीके से target जल से जल मुझे देखने को मिलेगा, क्योंकि जब हेंटी बना था, तब मैंने अपके सास्यार किया था, और हाँ time ज़्यादा लग गया, तो कभी-कभी होता क्या है, कुछ companies को पर time थोला सा ज़्यादा लगते है, इसके लिए पको चिंता करने का जुरूत नहीं, अगर अपने सही तरीके से analysis किया company को उपर, तो उसके उपर आपको बने रहना चाहिए, जैसे में इस company को उपर analysis करने से पहले, technically मैं बताऊंगा, कहाँ पर मैंने टेड लिया, देखे finally क्या बना, यहाँ पर एक solar बना था, उसके बाद एक big head बना, उसके बाद दो बार solar बना, तो finally क्या होँआ पर breakout हुआ, actually breakout होने का बाद breakout confirmation भी हुआ, तो breakout मिला, और उसके breakout confirmation भी मिला, उसके बाद देखे, धीरे धीरे करके company उपर जा रहा है, तो बहुत सरे लोग मुझे comments क्या, इतना दिन होल्ड किया, तो क्या सार उपर जा पाएंगे, तो बार-बार में आपको एक इचीच बोलता रहा, कि कुछ companies के उपर आपको time लगेगा, patience का ही game है, यह सब कुछ patience का game है, अगर आपके पास patience है, तो आपको जुरू फाइदा मिलेगा, अगर आप जलबाजी करेंगे, कि चलो मुझे आज ही इतना चाहिए, कल इतना चाहिए, तो वो तो trading वाला काम हो गया, वो भी intraday trading वाला काम हो गया, देखिए, ए भी trading है, ए swing trading, short term trading है, तो आपको intraday trade करना है, तो वो अलग बात है, आपको एक दिन में 2-3-4 percent पैसा double होना चाहिए, तो वो आपको option में काम करना पड़ेगा, तो वो आपके हिसाब से करिए, में किसी को option strategies के उपर में आज तक कोई भी वीडियो नहीं बनाया, हमें खुद trade भी करता हूँ, युकि मुझे इतने सालों के experience है, और मैं हमें साब को में यही बोलता रहता हूँ, कि मेरा ज़्यादा से ज़्यादा काम as a swing trading basis में होता है, तो यहाँ पर देखी किस तरह के से मैंने टेड लिया, यहाँ पर क्या बना, solder, उसके बाद एक solder बना, उसके बाद देखे फाइनली ब्रेक आउट हो और ब्रेक आउट होने के बाद देखे धीर धीर करके वो उपर जा रहा है, और फाइनली इसका जो टार्गेट में लेकर चलो करीबन 133 रूपीज के आसपास, और मज़ेतर बाद क्या है अब जानते है, इस कमपाने के जो टार्गेट निकल का रहा है 36%, यह importance नहीं है, importance है कमपाने के जो lifetime हाई है, lifetime जो दो बार कमपाने टॉप किया, मतलब यहापे भी टॉप किया, यहापे भी टॉप किया, यह दोनों टॉप के नीचे टार्गेट बन रहा है, इसका मतलब higher possibility है, इस टार्गेट को वो achieve कर पाएंगे, तो इसी situation को आप समझ लीजिए, इसी situation को आप समझ के पकर लीजिए कि, इसके बाद इसके बाद यहापे अगर इस लेबल तक पहुँचे, और इस तरीके से का सोल्डर बनने के बाद एक big head बने, उसके बाद एक सोल्डर बने, तो एक सोचे का एक बड़ा धमाता देखने को मिल सकता है, बाकी मैं जोरूर कहूंगा, इस company के उपर सारे जीजिए को समझ कर काम करें, क्योंकि पिछले दिनों से जीस तरीके से volume trade होना start हो चुके है, मुझे लग रहे हैं, वो easily वो target को achieve कर पाएंगे, बाकी मैंने trade क्यों लिया, उसके बारे में सिर्फ एक जलब मैं आपको दिखाऊंगा, quarterly result, देखें, result जब मैंने trade लिया, तब time कौन सा था, वो भी देख लीजिए, वो time था, करीबन करीबन, October मान था, around October, October नहीं, मैंने trade अक्चुली इस जगा पे लिया, December मान था, December quarter का result था, तो छोड़ दीजी December quarter का result, आपको पिछले quarter का result में दिखा देता हूँ, पांसो करूर से साड़े छे सो करूर का अस्वास बना, मतलब एक अलग लेवल का कमपानी का profitability growth देखने को मिला, जिसके चलते कमपानी को पर एक massive jump यापे देखने को मिला है, बाकि आपके क्या opinion है जोरू comments करना, इस company के उपर एक rally हो चुके है, बहुत बड़ा rally हो चुके है, अभी थोड़ा सा इस company रुक कर काम करेंगे, क्योंकि कोई भी company को अगर लंबा journey हो गया न, तो उसके उपर profit booking होगा, वह आपे रुकेंगे, कुछ time बिताएगा, उसके बाद फिर से rally होने का chances है, क्या सही में company rally करने के लिए तयार है, तो उसके लिए company का performance देखना चाहिए, तो पर्फोर्मेंस दिखाने से पहले, मैं technically चार्ट प्रण आपके साथ स्यार करूँ, तो मैं जिसके integer कर रहा था, मुझे लग रहा है वो integer खतम होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे एक patterns के में integer करा था, कि यहाँ पे एक range बना, पहली बात इस range को अगर breakout करे, उसके बाद retest करे, उसके बाद उपर गए, तो मैं एक anti लूँगा, मगर मुझे चाहिए यहाँ पे cup with hand patterns, तो cup तो बना, और यहाँ पे handle भी बनने जा रहा है, तो ठीक है, अभी company के उपर क्या टेल लेने के लिए, company का performance सही है, बिल्कुल सही है, क्योंकि company के देखिए, आप देख सकते हैं, December month में company का sales बहुत सांदर ग्रोथ हुआ, और expense को भी company control में रखे, उस basis में company का net profit, एक अलग level का ग्रोथ हुआ, और हमेशा देखिए, net profit 104 से इस बार 104 से 157 तक company का क्रोड का profit यहाँ पर देखने को मिले, तो best तरीके से company profit को maintenance किया, उसके साथ-साथ company खुद की, जो balance sheet है, वो भी देखेंगे, तो company के balance sheet में बहुत सांदर तरीके से growth देखने को मिला, जैसे company के reserve जो है, वो अलग level का growth देखने को मिले है, और उसके साथ-साथ company का fixed asset है, भी देखेंगे, तो अलग level का fixed asset भी देखने को मिला, तो सांदर तरीके से यहाँ पर growth हुआ है, और अच्छा खासा है यहाँ पर growth देखने को मिले, तो company इसी basis में लगातार वो trend, uptrend देखने को मिला, क्योंकि बहुत नीचे level से मुझे बहुत बार इस company को बहुत trade मिला, पहले trade मिला, cup with inheritance का, तो आपे मुझे target हुआ, उसके बाद फिर से आपे एक range trade हुआ, उसको breakout किया, उसके बाद मुझे 30% का target मिला, फिर से मैं एक बाद target लेने के integer कर रहो, और pattern बनने के integer कर रहो, यहाँ पर cup with inheritance compete करे, तो फिर से breakout होगा, तो मैं फिर से anti लूँगा, हाँ मैं समय इसी चीज आपको बार-बार बोलता रहता हो, कि कि हम लोग गलती क्या कर देते हैं, हम लोग जल्बाजी में anti ले लेते हैं, किसी भी जगा पर लग रहा है, कि चलो मेरा तो anti miss हो गया, अगर यहाँ भी मैं miss कर दिया, तो और और भी उपर चला जाएगा, तो मेरा trade miss हो जाएगा, ऐसे बिल्कुल मत करिये, बहुत trade मिलेगा, बहुत तरी, इतना trade मिलेगा, आप trade नहीं ले पाएंगे, अगर आप proper strategies को follow करेंगे, तो please, सारज strategies को follow करिये, मतलब follow मतलब, सारज strategies को back testing करिये, previous data को back testing करिये, क्या आइस तरी किसे patterns में, सही में क्या profit मिला था, क्या उस time financial ठीक ठाक था, तो थोड़ा से मैनत करना पड़ेगा, क्योंकि आप जहापे काम करते, वहापे भी मैनत करने के बार ही, आपको पैसा मिलता है, अगर आप खुद के business करते, तो कितना मैनत करते आप सोचिए, तो यहापे तो पैसा बनने के लिए, थोड़ा से मैनत करना पड़ेगा, तो बाकि इस company के उपर, आपके के opinion है, जोरू मुझे comments करना, next company उसका नामें, बर्जर प्रेंट, देखें, बर्जर प्रेंट के वह सब सब मेले, यहापे तो एंटी इसके बाद, रिटेस्ट करने के बाद, आपने एंटी लिया, उपर गया, टार्गेट तो यहाँ तक था, यहाँ तक मतलब 706 तक इसका टार्गेट था, और company 673 तक जाने के बाद ही, वो मतलब reverse हो गया, तो क्या आप exit कर लिए, बिलकुर नहीं, मेरे टेट अभी भी है, मैंने exit नहीं कर पाया, क्योंकि मुझे लग रहा था, जिस तरीके से वो high volume किया, वो इस level को breakout करेगा, मगर मैं थोड़ा सा आपर गलत था, क्योंकि मुझे previous को यहापर swing high था, जिस लेवल के बाद ही आपर big fall देखने को मिला, तो जिसको कहा जाते है resistance come supply zone, तो supply zone को retest करने के बाद ही big fall हुआ था, तो यह बात नहीं, थोड़ा सा मुझे time लगेगा, लगता है, मगर जिस तरीके से company नीचे आने के बाद, या पर high volume के साथ एक breakout दिया, मुझे नहीं लग रहा कि company नीचे आएगा, वो फिर सी इसको retest करके उपर जाने का कोशिस करेंगे, तो हमेशा कुछ-कुछ time में आपको, कुछ company के उपर time ज़्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि वो जलबाजी में आपको NT मिल जाएगा, मगर उसको target नहीं मिलेगा, साथ आपके एक साल तक वेट करना पड़े, अगर चलो, अभी देखिए, NT जब मैंने लिया, उस level से, NT जब लिया, उस level से, अगर मैं अभी current situation देखू, तो almost 200 दिन हो चुके है, कोई बात नहीं, 200 दिन, 365 दिन भी आगर हो गया, एक साल भी हो गया, तो return केतना मिलेगा, 23%, तो क्या फरक पड़ता है, एक साल में 23% का return, तो average return तो वाखी company के उपर अच्छा मिला न, तो average return आपको, तो मुझे 30% के उपर average return मिलने का, हमेशाथ देखनों को मिल जाते है, तो कहने का मतलब है, जो लोग comment करते हैं, कि बाजर पेंट इतना बड़ा company होना, इतना बड़ा fall देखने को मिला, तो company बेकार हो गया, उसके लिए बता दू, इंडिये के second largest paint company है, इसके उपर कोई, इसके आसपास कोई company देखने को भी नहीं मिलेगा, क्योंकि A.C.N. पेंट तो बहुत बड़ा है, उसके बाद बर्जर पेंट second largest company है, उसके बाद देखें कंसे नेरोलेक है, जो 23,000 क्रोड के आसपास है, इसको बर्जर पेंट तक पहुचने के लिए, इसको चार गुणा और भी ज़्यदा बड़ा होना पड़ेगा, तो सोचिए, जो लोग यह सोच रहे के बर्जर पेंट बेकार हो गया, तो उसके लिए बता दू, साथ अपने उतना ज्यादा मार्केट को रिषाज नहीं किया, बाकि देखिए मेरे उपिनन आपके साथ सेयर क्या हो, आपके उपिनन अलग हो सकते है, मुझे जुरू सेयर करिएगा, और मैंने कुछ अगर गलत कुछ डिसीजन आपको बता दिया, तो मुझे कमेंट्स करके बोल भी सकते है, कि कि हर किसी का ओपिनन लेना बहुत जुरूरूरी है, कि मार्केट में अगर रहना है, तो हर किसी को सीखने का जुरूरत है, हर किसी को ओपिनन होना जुरूरूरत है, तो मिलते नेक्स पीडियो में तब तक के लिए धाँ